Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए GK का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की PDF Description में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? तो आपका सही आंसर हो जाएगा बिंबिसार, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। बिंबिसार मगध की गद्दी पर 544 ईसा पूर्व में बैठा था। इसने राजगृह का निर्माण कर उसे अपनी राजधानी भी बनाया। यह बौद्ध धर्म का अनुयायी था और इसने चंड प्रद्योत यानी कि अवंती का शासक की सेवा में अपने राजवैद्य जीवक को भेजा। बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र अजातशत्रु ने कर दी थी। मगध के उत्थान के लिए बिंबिसार जो है वो उत्तरदायी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप घर बैठे यूपी जेल वार्डर की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy आप लोगों के लिए यूपी जेल वार्डर का रिवीजन बैच लेकर के आई है, जो कि सेकेंड नवंबर से स्टार्ट भी हो चुका है, जिसमें मैथ, रीजनिंग, GK और मैथ आपको सभी कुछ पढ़ाया जाएगा। ठीक है, और इस कोर्स को परचेस करने के लिए Description में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं या परचेस कर सकते हैं। इस कोर्स में एनरोल करने के लिए रेफरल कोड यूज़ कीजिएगा, जो कि Description में ही लिखा हुआ है। तो उस रेफरल कोड से आप 10% का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं इस कोर्स को परचेस करने के लिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ह्वेनसांग किसके शासनकाल के दौरान भारत आया? बता चुका हूँ, हा से ह्वेनसांग और हा से हर्षवर्धन। इसी तरीके से मैंने याद किया हुआ है, इसी तरीके से मैंने आपको याद करवाया। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। प्रसिद्ध फारसी त्योहार नौरोज का प्रवर्तन किसने किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से जल्दी बताओ। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बलबन। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, कृष्णदेव राय किस राजवंश के शासक थे? जल्दी बताओ। कृष्णदेव राय तो ये किस राजवंश के शासक थे? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा विजयनगर, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। और ये विजयनगर साम्राज्य का इतना प्रतापी शासक था कि जब भारत बाबर ने की जो आत्मकथा है तुजुक बाबरी, उसने वर्णन किया है कि जब मैं भारत आया था तो भारत में केवल एक ही वीर शासक था, तो वो था कृष्णदेव राय। ठीक है, तो इस बात को भी ध्यान रखना नॉलेज के तौर पे, वैसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, याद रखो या ना रखो। अकबर अपना धार्मिक विचार विमर्श कहाँ करता था? जल्दी बताओ।
तो कहाँ करता था? ये इबादत खाने में करता था। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? सिंपल क्वेश्चन है। तो ब्रह्म समाज के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। कौन थे? राजा राम मोहन राय। 1828 में उनने स्थापना की थी ब्रह्म समाज की, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि अगस्त 2020 में कौन भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी के नए कार्यकारी निदेशक नियुक्त किए गए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से जल्दी बताओ। तो आपका सही आंसर हो जाएगा जेपी गर्ग, पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। करंट का है, देख लेना है। 17 अगस्त 2020 को निशिकांत कामत का निधन हो गया। निशिकांत कामत का निधन हो गया, वह कौन थे? तो ये जो है ये फिल्म निर्देशक एवं अभिनेता थे। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से किसने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी? तो किसने की थी आज़ाद हिंद फौज की स्थापना? तो आपका सही आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। आज़ाद हिंद फौज का गठन जो है 4 जुलाई 1943 को सिंगापुर द्वीप पर सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में किया गया था। भारत के संविधान में शामिल राज्य के नीति निषेधक तत्व कहाँ के संविधान से लिए गए हैं? सिंपल है, आसानी से बता सकते हैं, जल्दी बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा आयरलैंड के संविधान। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? अभी नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बन गए, कौन? हालांकि बनना ना बनना ये तय करता है पार्टी के ऊपर, लेकिन कोई भी मुख्यमंत्री बनेगा बिहार का तो उनको शपथ कौन दिलाएगा? जल्दी बताओ, या नियुक्ति कौन करेगा? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा राज्यपाल, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। जुलाई 2020 में किसे यूएन नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया? जल्दी बताओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो किसको प्रदान किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा मोरी सादा कोएट और मारियाना बार्दी नोए नोयानिस, यानी कि इस क्वेश्चंस का दूसरा ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चंस, अगस्त 2020 में झारखंड मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना शुरू करने के संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की। इस योजना के तहत पात्र सभी लाभार्थियों को कितना खाद्यान्न एक रुपये प्रति किलो की दर से उपलब्ध कराया जाएगा? तो कितना? तो सही आंसर हो जाएगा पाँच किलो। दूसरा ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती? पाकिस्तान के साथ तो लगती है, लड़ाई चलती रहती है, आप सभी लोग जानते हैं। और बांग्लादेश भूटान के भी साथ लगती है। श्रीलंका से कोस्टल लाइन लगती ना कि भूमि यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन करेक्ट। जुलाई 2020 में आईओसी एवं फ्रांसीसी कंपनी टोटल ने एक पचास अनुपात पचास संयुक्त उपक्रम लॉन्च करने की घोषणा की की जिसका उद्देश्य बेहतर गुणवत्ता वाले।
बिटुमन या कोलतार का विनिर्माण करना है। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। ये करंट के क्वेश्चन है। हाल ही में द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास बोंगा सागर के दूसरे संस्करण का आयोजन किया गया है। यह नौसैनिक अभ्यास निम्नलिखित में से किन दो देशों की नौसेना के बीच होता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा भारत और बांग्लादेश। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बोंगो सागर भारत और बांग्लादेश की नौसेना के बीच होता है। भारत के धान के प्रदेश fill in the blank centimetre से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में स्थित है। अगर आपने धान की खेती के लिए ये पढ़ा है कि कितनी वर्षा आवश्यक होती है तो आराम से बता सकोगे। तो 100 सेंटीमीटर से अधिक लगभग। तो तीसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है वो सही नहीं है? स्वर्ण क्रांति फलों का उत्पादन है। स्वर्ण क्रांति पता नहीं है, देखते हैं सही है या नहीं है। फिलहाल तो स्वर्ण क्रांति फलों का उत्पादन नहीं है, ठीक है। और वो कह रहा है कि नीली क्रांति, नीली क्रांति उर्वरक के उत्पादन में वृद्धि है। नीली क्रांति उर्वरकों के उत्पादन से नहीं है। और पीली क्रांति जो है वो अंडों के उत्पादन के लिए है, ये भी नहीं है। जबकि स्वर्ण क्रांति फलों के उत्पादन के लिए, ध्यान रखना, मैं और कुछ समझ बैठा था, ठीक है। स्वर्ण क्रांति फलों के उत्पादन के लिए है। तो इसमें कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दूसरा और तीसरा जो है वो सही नहीं है, तो चौथा ऑप्शन से यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब जो स्वर्ण क्रांति है ये फलों के उत्पादन के लिए होती है, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन के लिए होती है, और ये पीली क्रांति थी ये होती है आपकी तिलहन उत्पादन से, ठीक है ना। गुलाबी क्रांति झींगे से होती है, गोल क्रांति आलू से होती है, लाल क्रांति मांस और टमाटर से होती है। तो ये सारी क्रांतियां आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक विशालतम ग्रह है? तो सबसे बड़ा ग्रह आप सभी लोग जानते हैं बृहस्पति, ज़्यादा रुकने की जरूरत है नहीं है। कौन सा मिलान जो है वो सही नहीं है? इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता बिल्कुल ठीक है, मालदीव की राजधानी माले बिल्कुल ठीक है, उसके बाद उत्तर कोरिया की राजधानी सियोल, बस यही गलत है क्योंकि उत्तर कोरिया की राजधानी जो है वो प्योंगयांग है, जबकि दक्षिण कोरिया की है सियोल, ठीक है। जिम्बाब्वे की हरारे बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन करेक्ट। वह लेंस जो किरणें एकत्रित करता है उस लेंस को क्या कहते हैं? तो जो किरणें एकत्रित करता है उसको हम अभिसारी लेंस कहते हैं, और जो किरणें एकत्रित किरणों को बिल्कुल विच्छेदित कर देता है उसको अपसारी लेंस कहते हैं। तो दोनों याद रख लो, ठीक है। हाल ही में वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। पहले 102 में था, अब कौन से स्थान पर है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 94। इस बात को ध्यान रखना, बांग्लादेश और पाकिस्तान से अभी भी पीछे है भुखमरी में भारत, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 8 सितंबर 2020 को जयप्रकाश रेड्डी का निधन हो गया, वह कौन थे?
तो जयप्रकाश रेड्डी एक अभिनेता थे। पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लैम्प की बत्ती में तेल किसके कारण ऊपर चढ़ता है? तो किसके कारण ऊपर चलता है? ये केसीए घटना के कारण ऊपर चढ़ता है। तो दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। किस भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी ने ओमान ओपन 2020 का खिताब जीता? तो किसने जीता ये? तो आपका सही आंसर हो जाएगा शरत कमल। यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। कौन सा ऑप्शन? पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणजी ट्रॉफी 2019-20 ने सौराष्ट्र ने किस राज्य को पराजित कर पहली बार ये ट्रॉफी जीती? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? यानी कि सौराष्ट्र तो जीती है लेकिन पराजित किसको किया, रनर अप टीम पूछी है, तो बंगाल को किया। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में फिल इन द ब्लैंक्स फलन तर्क के रूप में पारित मानों में से सबसे छोटा मान को लौटाती है कौन? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी माइन। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है ना। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में माइन फलन तर्क के रूप में पारित मानों में से सबसे छोटे मान को लौटाती है। S M P S, S M P S का फुल फॉर्म हमसे पूछा है, तो एस एम पी एस का जो फुल फॉर्म होगा वो क्या हो जाएगा? स्विच मोड बिजली की आपूर्ति। यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। इंग्लिश में अगर हम बात करें स्विच मोड पावर सप्लाई, ठीक है, इसको बोलेंगे स्विच मोड बिजली की आपूर्ति। ठीक है, ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? ड्यूटेरियम देखो one H one protium, one H two deuterium, one H three tritium, इसी तरीके से होता है ड्यूटेरियम, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम। ठीक है ना, हाइड्रोजन के। हालांकि ये जो समस्थानिक है ये हैवी वाटर का होगा जो भी होगा, ठीक है ना। ड्यूटेरियम हाइड्रोजन का एक समस्थानिक है, इस बात को भी ध्यान रखना। ठीक है, तो ड्यूटेरियम में जो द्रव्यमान संख्या होती है वो क्या होगी? दो होगी। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से किसका उपयोग परमाणु भट्टी में नियंत्रक के क्षणों के रूप में किया जाता है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बोरोन, चौथा ऑप्शन करेक्ट। ठीक है ना। अब देखो बोरोन का उपयोग परमाणु भट्टी में नियंत्रक छड़ों के रूप में किया जाता है। अधिकतर परमाणु भट्टी में नियंत्रक छड़ों के रूप में कैडमियम का उपयोग किया जाता है और इसके अतिरिक्त जो अतिरिक्त न्यूट्रॉनों को अवशोषित कर क्रिया की दर को नियंत्रित करती है। ठीक है, तो कैडमियम और बोरोन की छड़ों का यूज किया जाता है, इस बात को ध्यान रखना। विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो कौन सा अंग प्रभावित होता है शरीर का? अस्थि यानी कि हड्डी। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। अगस्त 2020 में भारत ने 15 से 26 सितंबर 2020 के दौरान किस देश में होने वाले बहुपक्षीय सैन्य अभ्यास कावकाज 2020 से हटने का फैसला किया?
तो आपका जो सही आंसर हो गया हो जाएगा वह हो जाएगा रूस, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। वो इसलिए क्योंकि इसमें चाइना जो है वो शामिल है इस वजह से, और भारत ने पहले ही बोल दिया कि जिस भी सैन्य अभ्यास में भारत, चाइना और पाकिस्तान शामिल होगा वहां हम पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पहला विश्व सौर प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2020 वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कब संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ 8 सितंबर 2020 को, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन्स का रिसाव करती है? तो कौन सी ग्रंथि करती है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। डॉली एक प्रतिरूपी फिल इन द ब्लैंक्स का उदाहरण थी। डॉली किसका नाम था? तो आपका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा भेड़, ये क्लोन भेड़ थी। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। डॉली नामक भेड़ के क्लोन का जन्म वर्ष 1996 में स्कॉटलैंड में हुआ था, ठीक है, इस वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से लॉरेंज वक्र क्या दर्शाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो लॉरेंज वक्र जो है ये आय वितरण दर्शाता है, यानी कि इस क्वेश्चंस का चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्थिक समीक्षा फिल इन द ब्लैंक्स प्रकाशित करता है क्या? आर्थिक समीक्षा फिल इन द ब्लैंक्स प्रकाशित करता है, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, आर्थिक समीक्षा वित्त मंत्रालय प्रकाशित करता है, यानी कि दूसरा ऑप्शन करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में रखा हुआ मिलेगा कि डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। आप सभी लोग जानते हैं क्यों आपके एग्जाम में ये रखा हुआ मिलेगा, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।